अभी हाल ही में Korean vlogger का वीडियो वायरल हो रहा है। इस Korean vlogger का नाम है jenn bae। बहुत ज़्यादा वीडियो नहीं डाले, पर बहुत कम समय में ये वाला व्लॉग डाल के बहुत सारे व्यूज़ आ गए इनके चैनल पे, बहुत सारे सब्सक्राइबर्स आ गए हैं, बहुत सारी सिंपैथी और सपोर्ट भी आ गया है।
지금 너무 깜깜하네. 여기 Jodhpur 개가 진짜 유명하거든요.
उनके इस व्लॉग का एक क्लिप बहुत वायरल हो रहा है जिसका टाइटल है कि मुझे India में एक परवर्ट ने हरास किया जब मैं अकेले सोलो ट्रेवल कर रही थी।
여기 길 엄청 아까 그 잼민이들이 나한테 길 sunset point 알려주고 그랬거든요. 불안해 죽겠어.
इससे पहले मैं आगे बढ़ें, अगर आप में से कुछ ऐसे व्यूअर्स हैं जो पहली बार इस चैनल पे आए हैं तो आपको ये बता दूं कि यहाँ समाज में हमारे आसपास कुछ भी ऐसा घटित होता है जो कि आपको इफेक्ट करता है, आपकी साइकोलॉजी को इफेक्ट करता है, हमारे एनवायरनमेंट को इफेक्ट करता है, तो यहाँ उसके बारे में बेखौफ ओपिनियंस आपको निरंतर मिलती हैं, एक अनबायस्ड पर्सपेक्टिव मिलता है। तो अगर आपको ये बेखौफ ओपिनियंस मिस नहीं करनी तो अभी तुरंत सब्सक्राइब का बटन जरूर दबा दें। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो वीडियोस तो देखते हैं पर सब्सक्राइब नहीं करते हैं, तो घंटा दबा दें, सब्सक्राइब करें और अपनी मोबाइल नोटिफिकेशंस भी ऑन कर लें, जिससे आप कभी भी कोई भी बेखौफ ओपिनियन मिस ना कर दें। अब jenn bae ने इस बारे में कोई कंप्लेंट नहीं करी थी, पर जब ये क्लिप किसी ने शेयर करी और जब ये क्लिप वायरल हो गई तब कई महिला एक्टिविस्ट और कई लोगों ने, कई इन्फ्लुएंसर्स ने इसको कंडेम किया और इसको रिपोर्ट किया। क्योंकि ये किस्सा Jodhpur का है तो Jodhpur पुलिस को जैसे ही पता चला उन्होंने इस शख्स को आइडेंटिफाई करा और गिरफ्तार कर लिया। बट then एक चीज आप ऑब्जर्व करेंगे,
저기요! 여기 X야! 변태 새끼!
इस क्लिप में जब आप इस शख्स की बिहेवियर देखेंगे, बॉडी लैंग्वेज देखेंगे, तो आपको साफ पता चल जाएगा कि ये मेंटली अनस्टेबल लग रहा है। पर क्या इसका ये मतलब है कि कोई मेंटली अनस्टेबल हो तो इस तरह से अश्लीलता कर सकता है? तो जहां हमने कई बार देखा है कि जो Vloggers होते हैं या Reelers होते हैं उनको अपने कंटेंट से मतलब होता है, उनको व्यूज से मतलब होते हैं, और ऐसे टाइटल्स और ऐसे थंबनेल्स को रख के जो आपके व्लॉग का छोटा सा पार्ट होते हैं पर आपको पता है कि उसको देखकर व्यूज खींचेंगे, उसको देखकर लोग आएंगे, बातें करेंगे। अब आप खुद ही देखो, जो jenn bae का यूट्यूब चैनल है उसमें ये जो वीडियो है जिसमें उसने India के इस लड़के पे टाइटल रखा है कि she was harassed by this Indian, वो इनके यूट्यूब चैनल का तीसरा सबसे ज़्यादा देखा गया वीडियो है। और दूसरी चीज़, जो दो वीडियो इससे ज़्यादा पॉपुलर हैं उनमें कमेंट्स देखिए कितने हैं, चौरानवे। और इस वीडियो में, इस वीडियो में जो इस लड़के पे, जो India पे बनाया गया है उसमें चार सौ चौदह कमेंट्स हैं। तो ऐसा ही कुछ इसमें दिखने को मिल रहा है। पर अगर कोई भी किसी भी लड़की के साथ, किसी भी औरत के साथ अगर ऐसा होता है तो आप उसको सपोर्ट तो बिल्कुल नहीं कर सकते। हमने मेट्रो गर्ल की बात करी, जहां मेट्रो गर्ल को हम कंडेम करते हैं कि पब्लिक प्लेसेस में ऐसे कपड़े नहीं पहनने चाहिए और हर जगह के हिसाब से कपड़े पहनने का एक तरीका होना चाहिए। पर अगर कोई मेट्रो गर्ल के साथ अश्लीलता करता है जब उसने ऐसे कपड़े पहने हो तो वो भी गलत है। Ultimately it's about common sense कि आपको क्या कपड़े पहनने चाहिए, बट नो वेयर कैसे भी कपड़े पहने हो, आप कुछ भी कर रहे हो, इसका मतलब ये नहीं है कि वो खुला इन्विटेशन है कि आप अवेलेबल हो। ऐसा ही आपने पहले भी देखा होगा कि एक इंसिडेंट छह महीने पहले नवंबर में एक Korean vlogger, again Twitch streamer थी जो करीब छः साढ़े छः घंटे की ट्विच स्ट्रीम कर रही थी मुंबई में खार इलाके में। उनका नाम था mhyochi. जब वो स्ट्रीम कर रही थी तो तभी एकाएक उन्होंने किसी के साथ फ्रेंडली ढंग से बात कर ली। एक लड़के ने बोला I love you, तो उन्होंने बोला I love you to. फिर स्माइल करके देखा, बात करी एंड ऑल that. पर उस लड़के ने फिर क्या किया, लाइन क्रॉस करी,
हाँ हाँ हो हाँ. Where we going? Ha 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 ha. Ah, what? No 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 no. Yeah, yeah, no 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 no. I'm scared. I'm dressed, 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 dressed.
उस लड़की को किस करने की कोशिश करी जो कि लाइन क्रॉस करना था।
Oh, love you. I love you. Oh, oh la la. Oh la la. Oh la la. Where we going? Ha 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 ha. Ah, what? No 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 no. Yeah, yeah, no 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 no. I'm scared. I'm dressed, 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 dressed. Hi, hi, hi. Ne, na, ne, tomorrow. All wall, wall, Oh, oh, wow, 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 wow.
Huh?
What the? Time to go home.
कहीं भी mhyochi ने उसको कोई भी ऐसा सिग्नल नहीं दिया था। कई लोग बोल रहे थे कि भाई आपकी गलती है, आपको ओवर फ्रेंडली नहीं होना चाहिए था। अब Vloggers कहीं ना कहीं लाइन क्रॉस कर देते हैं, उनको कंटेंट चाहिए होता है। पर मैं ये नहीं कहूंगा कि अगर किसी से बात करना है या किसी को I love you to बोलना है, किसी को स्माइल करके देखना एक इन्विटेशन है कि आप अवेलेबल हो। यहां भी उस लड़के ने लाइन क्रॉस करी, वही नहीं, जब mhyochi ने उसको इग्नोर करना शुरू किया उसके बाद उसने अपने साथियों के साथ उसको फॉलो किया, बाइक पे उसके पीछे पड़ा रहा। ये होता है हरासमेंट, जिसको कंडेम करना चाहिए।
What the? Hi, bye bye. Oh, bye bye. No, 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 no. It's okay. My, my, it's over there. Huh? Yeah, yeah. My, my house is there. No, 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 no. Home, my home over there. Okay.
चाहिए। हमारे देश में हमारी छवि कैसी जाती है बाहर, ये हमारे हाथ में है। कोई भी व्लॉगर, कोई भी रीलर, कोई भी फॉरेनर, उसका इंटेंट जो भी हो, उसको अपने कंटेंट से मतलब हो या ना हो, India से मतलब हो ना हो, पर हमें अपने देश से मतलब जरूर होना चाहिए। और अगर हमारे देश में ऐसा कुछ हो रहा है तो उसको कंडेम जरूर करना चाहिए, because हमारे देश की छवि हमारे हाथ में है। और अगर हमारे देश में ऐसे एलिमेंट्स हैं, ऐसा माइंडसेट है, तो उसको सजा भी मिलनी चाहिए, उसको कंडेम भी करना चाहिए। इमेजिन करिए mhyochi जब ट्विच पे स्ट्रीम करी तो हजार से ज्यादा लोग उसको देख रहे थे लाइव। और जहां आप ये कह सकते हैं कि जो Vloggers हैं, Reelers हैं, वो एडिट कर देते हैं फुटेज, वो कंटेंट करने के लिए भटकते हैं, एक चीज को दोबारा सीन शूट करते हैं।
Today I'm gonna drop a wallet full of money on Indian streets and see if people give it back to me.
Always they are keep it because everybody suffering for money because of the corona.
You think people will keep it?
Yes.
Would you keep it?
Yes.
Yeah. <laughs>
पर mhyochi के केस में तो ये सब लाइव था, अब उस पर उंगली कैसे उठाएंगे? और वो लोग जो लाइव देख रहे होंगे India के बारे में क्या इमेज लेकर जाएंगे? तो क्या आपको नहीं लगता कि रिस्पॉन्सिबिलिटी हमारी है? किसी और पे उंगली उठाने के बजाय हमें रिस्पॉन्सिबिलिटी खुद लेनी चाहिए कि हम अपनी इमेज कैसी दिखा रहे हैं बाहर। और ऐसे ही इस Korean vlogger jenn bae के साथ जब ऐसा हुआ तो कई लोग बोल रहे हैं कि the guy was mentally unstable. अब इस व्लॉगर ने तो कुछ भी नहीं किया था, इसने कपड़े भी पूरे पहने हुए थे, but the guy was mentally unstable. पर क्या ये एक्सक्यूज है? क्या अगर वो मेंटली अनस्टेबल है तो उसको आप खुला छोड़ सकते हो, वो कुछ भी कर सके? और कोई मेंटली इल है तो क्या ये रिस्पॉन्सिबिलिटी इस Korean vlogger की है या उस लड़के के माँ बाप की या उसके नेबर्स की या वहां के एडमिनिस्ट्रेशन की, वहां की पुलिस की, कि कैसे लॉ एंड ऑर्डर एनफोर्स हो? गाइस, यहाँ ओपिनियंस कई हो सकते हैं, पर एक ओपिनियन साफ है कि हमारा देश है और इसका इंप्रेशन, इसकी परसेप्शन हमारे हाथों में है। अब एक बात सोचो, इतना सब होने के बाद भी mhyochi ने क्या कहा, जरा ये सुनो और फिर मैं आपको बताता हूं उसके बाद हुआ क्या।
But I really don't feel like. But I really don't feel like it's it, it is because India. The people have done something wrong. Yes, they're from India. But at the same time, a person who tried to help me and support is also from India.
तो mhyochi यहाँ ये कह रही है कि मेरे साथ जो भी हुआ उसका मतलब ये नहीं हो जाता कि पूरा India ऐसा है। इनफैक्ट यही नहीं, mhyochi उसके बाद अगर आप देखेंगे इतनी बड़ी व्लॉगर, इतनी फेमस व्लॉगर होने के बावजूद भारतीय संस्कृति को और भारतीय कल्चर को इतने महीनों से दिखा रही है। कई लोगों ने उस पर लांछन लगाया कि वो क्लाउट चेस कर रही है, वो ओवर फ्रेंडली थी, उसने ये सारी टेंशन खुद ही इन्वाइट करी थी। पर उसने उस इंसिडेंट के बाद India को ब्लेम नहीं दिया, India के लोगों को ब्लेम नहीं दिया। इनफैक्ट कभी वो गोलगप्पे खा रही है, कभी वो आलू टिक्की खा रही है, कभी वो शादी अटेंड कर रही है, कभी India के कल्चर को दिखा रही है अपने व्लॉग्स में, जिससे India का इमेज बेटर हो रहा है। और ये क्यों हुआ? ये हुआ एक लड़के की वजह से। And hats off to that guy. उसका नाम है अथर्व। अथर्व वो लड़का है जो जब ये दो लड़के परेशान कर रहे थे खार में, तब अथर्व mhyochi की लाइव स्ट्रीम Twitch पे देख रहा था और तभी वो आया mhyochi की मदद करने।
Hi!
What's up? I watch.
Hi!
I was watching your live.
Yeah.
I saw those guys.
Oh, really? Thank you. What the?
Who pulled up.
Thank you. <laughs> What the?
I was right there. I was like, no way.
Eh, thank you.
और उसने mhyochi को सेफ पहुंचाया ही नहीं, साथ में दो लड़के जो बार-बार वो आ रहे थे उनको भी सबक सिखाया और साथ में पुलिस को रिपोर्ट किया।
मत करो ना यार, क्यों कर रहे हो यार?
Oh, thank you very much. Uh, oh, wow. Okay, well, thank you very much.
Res- rescue operation complete.
Thank you very much.
Mhyochi ने उसके बाद फेवर रिटर्न किया, अपने सोशल मीडिया प्रोफाइल्स पे अथर्व के बारे में हर जगह बात करी। तो ऐसा कुछ करो ना यार, ये चीज है अतिथि देवो भव। जब हम बोलते हैं ना तो ये करना होता है, हम करते हैं बिल्कुल ऑपोजिट। तो मैं चाहता हूं जितने भी लड़के ये चैनल देखते हैं, आज से प्रण ले लो, जहां भी अपॉर्चुनिटी मिले किसी लड़की की हेल्प करने की तो कर लेना और मुझे बताना कि हाँ भाई मैंने ऐसा किया है, आपने बोला था। I believe I can count on all of you, कर सकता हूं ना। और एक और बात, जितने भी लोग इन्फ्लुएंसर बनना चाहते हैं, mhyochi जैसे या मेरे जैसे, बहुत सारे लोगों के मेरे पास मेल आते हैं, रिक्वेस्ट आते हैं कि वो गाइडेंस चाहते हैं, मेंटरिंग चाहते हैं। तो मैंने एक इन्फ्लुएंसर गाइड बनाई है जिसको आप डाउनलोड कर सकते हो, जिससे जितनी भी बॉटलनेक्स आप फेस करते हैं इन्फ्लुएंसर बनने के पाथ में जो आपको रोक देती हैं, वो आप क्लियर कर पाए। क्योंकि आज ही अपॉर्चुनिटी है, ये ट्रेन स्टेशन से छूटने वाली है। अभी इन्फ्लुएंस वर्ल्ड की बैंड वैगन पे चढ़ जाओ, क्योंकि इन्फ्लुएंस मार्केटिंग बहुत ज्यादा ग्रो होने वाला है। और लगता है कि अभी रेडी नहीं हो इन्फ्लुएंसर बनने के लिए, तो मेरा फ्री मेंटरशिप प्रोग्राम ज्वाइन कर सकते हो, जिसमें मैं आपको गाइड करता रहता हूँ with various methods and tools जो आपको अपने करियर में और आपको अपने बिजनेस में, आपको इन्फ्लुएंस बनाने में, ऑनलाइन अथॉरिटी बनाने में, अपनी स्किल्स डेवलप करने में बहुत मदद कर सकते हैं। ये कुछ एग्जाम्पल्स आपके सामने जो रिप्लाईज हमें अपने मेंटीज से मिलते रहते हैं। अगर आपको इस मेंटरशिप प्रोग्राम के बारे में और जानना है तो दिए गए लिंक पे जाके आप जान सकते हैं। हमारे को ये तो बहुत जरूरत है कि हम अपने यूथ को, हम अपने बच्चों को ये सिखाएं कि मर्यादा क्या है और कौन सी लाइन क्रॉस करनी चाहिए और नहीं करनी चाहिए। कंडेम सब कुछ करो पर लाइन को क्रॉस मत करो। अपने देश की गरिमा का ध्यान रखो, उसके परसेप्शन, उसके इंप्रेशन का ध्यान रखो। आपका क्या ओपिनियन है इन दोनों इंसिडेंट्स के बारे में? क्या आपको लग रहा है कि ऐसे Vloggers बहुत सारा ऐसा कंटेंट शूट कर रहे हैं और कहीं ना कहीं ऐसी सिचुएशन क्रिएट कर रहे हैं, या आपको लगता है कि उनको कोई दोष नहीं देना चाहिए, गलती हमारी है, गलती हमारे लॉ एंड ऑर्डर की है, यहाँ ऐसे काम होते रहते हैं, या आपका कोई और विचार है? मैं कमेंट्स में आपके ओपिनियंस पढ़ने के लिए इंतजार करूंगा, उनके रिप्लाई करूंगा, क्योंकि ये peepoye है। यहाँ इन मामलों में बेखौफ ओपिनियन ही नहीं, क्या सही और क्या गलत है उसकी डिस्कशन होना भी बेहद जरूरी है। मैं ऐसी वीडियोस में मिलता रहूंगा। आकाश गुप्ता ऐसी बेखौफ ओपिनियंस लाना बंद नहीं करेगा, और अगर आपको ऐसी बेखौफ ओपिनियन सुननी है तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मैं हूं आकाश, आप देख रहे हैं peepoye, और अब कुछ नहीं छुपेगा।